यह देखो भाई साब इसे कहते हैं भाई बबर घेवर जी हाँ मज़ेदार भाई सुपर गुड लग रहा इंटम सुंदर लग देखने में ट्राइफूट से बढ़ा हुआ देशी घी के अंदर बना हुआ और किसी को क्या चाहिए यह देखो भाई घेवर बनते हुए तो यह आप देखो भाई काफी यूनीक चीज़े घेवर बनते हुए बहुत सारी वीडियो देखियोंगी लेकिन आपको यह भी देखना चाहिए कि एक्चुली में घेवर बनता कैसे है उसका बैटर कैसे त्यार होता है तो यह देखो घी के अंदर बरफ डाले जारी है ताकि चू합 घी को जमा रहे हैं आप देखो प्रोसस्स देखना ही जो मिठाई है टो खालेते हैं लेकिन जब देखते हैं कि जो मिठाई Banty गयसे तब मेरे ख्याल सा करता कुन कि पूरा प्रोस्स दिख जाथा है नमारों बढ़ियर से खागा थांपर रहें ऑखी थांभा कर ईया आपके घर बे आजाएगा यह देखो भाई पूरा का पूरा जो घी है वो जम चुगा है बढ़िया से आपके सामया भी जमाया और कितना बढ़िया लग रहा है वाँ अगर यह दाल दिया जी स्केंदर मैदा और अब सारा का सारा मैदा डाल के इसको मिक्स कियादाएगा बड़ी अतनकेस इस गिरी दर के करते हो इसको बहुत प्रे ताइम लगता हो गश्मादा ना इस मापको पूरा प्रोसेस नी रिखांगा इस तो अब तो अब याप देखो किसे आटा कुना जाता है इसका आटा क्या एक्षरी के सा बैकर ही है अब इस पर तुबाला से और लगए खोड़ा खोड़ा करके मिस करना बड़ता है रफी इंट्रस्टिंग मेकिंग है यह वर की मुझे तो लगा था पर वो फ्राई करते निखते अल्यूलियों में इसके पीछे भाई कितरी महनत लगी है वो देखो है पहले जीज तो यह है वही नहीं दिखाई चाफर क्या दिखाया है आप दालेगा इसना पानी है भूद है भूद है आप पानी ही मैदा इन सब को मिक्स करके इसका बैटर बनाए जाएगा और फिर इसको की फ्राइप लेगा था यह भी देशी खीके अंदर तो आपको में बहुत इपाता हूं जब अब फ्राई होने का जो प्रोसस आईगा उसके बाद जो ड्राइफूड लगेंगे मलाई लगेंगी रबडी लगते पर बहुत जलता है कि यह तो मैं भी बना लूँगा है और बढ़िया यार कि यह देख हाथ से देखो इसम बढ़िया तरीके से हैं एसी घी की घुश्बू आरिया वाई इस तरह बढ़िया लग रहा है यह देखो जीरे जाली बन भी दा रही है है कि आधन किनारे बना दिया ना तो नीचे अंदर कर शाफ़्ाइब होता रहा है कि नारे पोड़े हाथ है तक्टी एक टरीकी की की शेप पकड ले वह तो तोड़े ना म जो ना बहुत बड़ीया बहुत बढ़िया थी मदलभ दिलफुश कर दिया यह अले अलेक्ट बहुत बढ़िया भाई मतलब दिल्फुष कर दिया यार मलब पहली बार बनते वे देगा हमने गेवर वो भी आपने बबर गेवर दिखा दिया मारतों फोटा भी नी बबबर गेवर बड़ा वाला कि यह दर मेरे खाल से भाई कम से कम 10-15 लोग आने में हैं जाद ही उसे जालेगी है यह हेवी बहुत होता है है यह यह रोक रोक के आप डल रहे हैं इसके अपर गाजू है तो यह देखरे जाली पूरी तयार उचकी है हमारी और इसमें काजू डला जा रहा है अल्लाब यह बस अल्मोस कंप्रीट होने वाज है बदाम भी डाल दिया है काजू बदाम और पिस्ता तीनों चीज़े ड़िए और यह साबुत डाले दोनों काजू बदाम दोनों साबुत है पिस्ते को काट के डाला है यह अब इस पर एक तरची और दालेंगे बैटर की ताकि यह अंदर प यह है भाई बबबर घेवर शाम स्वीट चाबडी विदा तैक रोब में दोस्तों को जिसको घेवर बहुत पसंद है क्योंकि घेवर का टाइम चल रहा है खाने का और नंबर देरेका फोन पेट्स कहीं पर भी डिलीविदी करा लो डेली एंसियार में वह नंबर देरेका है अब से क्या होगा है जो यह ट्राइपूट से नहीं तो इस पे पूरा प्रेटर भी लग लगिया देसी घी के अंदर पके एक्टम करंची हो जाएंगी आप इस पर टलेगा जी ही क्योंकि अब इसका टेंपरेशर खंडा कर रहे हैं यह हो चुगा जी कंप्लीट एक्तम है मतलब पूरी भुक्ती जैसी आग लग रही है इसका मनिया खड़ा हो जाए नहीं है अब है करा हूं अब दो मिनट भी खड़ा जाएगा और भाई है इसके लिए 15 मिनट सब्सक्राइब बाकी चुप अठाईया करी हैं कम से कम डेढ़ महीं केड़ गंटा हो गया है अब यह रही कर्देब बाई आप इसको निगाला जाएगा जाएगा यह निग होमारे यह गूंगा इसका मतलब हो चुक है साईट्स छोड़ दीया बढ़िया से खळा रहा हो चुक हैं अब इसको निखाला जाएगा जो भी एक्सेस देशी की है वो निकल जाएगा और फिर इसके तो यह कंप्लीट त्यार वनने के बाद पांच किल्लो तक का बंजाएगा पांच यह देखो बाद कि अब निखा लेंगा उस्ताज जिसको कि कराला कर दिया है और कराला कर रहे हैं थोड़ा साइट से आकि एकदम बढ़िया से सेट हो जाए कि अब ट्राइफूट की रोस्ट हो गए और फोड़ा और फ्रंची आएंगे ना रंची एकदम रंची हो जाती है यह देखो भाई साम किसे कहते हैं वाई बबर घेवर जी हां मज़ेदार रहा है सुपर गुड लग रहा एकदम सुन्दर लग देखने में ट्राइफूट से भरा होगा देशी गी के अंदर बना हुए और किसी को क्या चाहिए और यह जो शाम शुवी शाम साथ है कितना साल पराने है हमारी की आप नाइटीं टैन से तो मारे पर पूरा है कि हम ना इस तो पर होगे तो इवन उससे पराने है एक सथ दस साल तो प्रोगे जसे मैं कहा सब्सक्राइब करते हैं और फाइनल दिखाते हैं कि क्या आउपूट आते हैं कि यह लो कि या पाद है कि अब दलेवाजी स्कूपर क्या ही है पिष्टा बदा मैं कि मेवे वाला है तो यह नीचे था ना यह मेवा था नीचे अच्छा पाला कि यह कोई वाला बन चुका है और इसके बाद हम जो एक रेडी पड़ा है वो दिखाएंगे आपको जब पर मलाई लगती है जो आना और उसको पर ट्राइपूट भी दलते हैं तो यह एजी इनक पर दो दिखाएंगे यह देखो भाई अब यह लग रहा हमारा मलाई वाला अब यह देखो कैसे लगता अरे वाह भाई भाई बबर के वारे बबर के वारे इसको हैंडल करना इतना मुश्किल होता ना वाई कि अगरे टूड़ गया तो फिर सारी शो खराबी हो जाती है एक आप दलेगा इसको उपर ओ भाई मेरे अज़ेदा यह राजी हमारा गेवर पपर गेवर बहुत बड़ी है यार लगरी है अमारे गिमन पर रबड़ी यह रबड़ी वाला मलाई वाला गेवर और इससे पहले आपको दिखाया है हमने मावा वाला कोया वाला इस चलींड पर बेट दलता है वह उपर से डालेंगे यह बेसिक वाला एक्चली जो हर दुकान पर आपको मिलेगा अवेलिवन पर इतना बढ़ा नहीं मिलता है दुकान पर वह आदा किलो एक किलो हो लही होता है यह देखर भाई रबड़ी सारा कुछ प्रेश बनता है एकड़ मज़ेदार अगर आपको भी घर पर मगवाना है तो मैं आपको बता दिये फोन लग रहा है हमें तो मार्केटों इसको पड़िया से सजाया जा रहा है तो कि देखकर ही लोगों का खाने का मन करता एक चली में पहले इंसान आखों से खाता है उसके बाद मूंसे खाता है यह बात याद रखना है अब उपड़ा रहेंगे जी ट्राइफ फूर्स पिस्ता पदाम यह सब कुछ है बहुत बढ़िया केसर भी डलेगा केसर भी गिरेगा 20 करोड़ा अब बढ़िया भाई बहुत खूब आई मज़ा रहा आप डालेंगे जी इसकी उपर बढ़ाम अब डलेगा थी लास्ट इसका एक्दम बरी कटावा अब योजी रेडियो चुक है मलाई वाला वाला और इसे पहले अमने ट्राइब किया था जो बनवाया था वो था राइफूर्स वाला वह वाला ओ आप लिडियों पर शेर करो उसके साथ जिसको एबर पहुत पसंद र झाला नडेची बरी को